हेलो दोस्तों, आज मैं आप सभी लोगों को top 10 high salary engineering courses के बारे में बताऊंगा। ये कोर्सेज एक साइंस का स्टूडेंट कर सकता है ट्वेल्थ पास होने के बाद। अगर दोस्तों आपने इनमें से कोई भी एक कोर्स को कंप्लीट कर लिया तो आपकी मंथली सैलरी लाख रुपए के ऊपर होगी, क्योंकि अभी मैं आपको जो 10 engineering courses के बारे में बताने वाला हूँ, इन कोर्सेज में कंपटीशन कम है और यहाँ पर सैलरी सबसे ज्यादा है। तो आइए जानते हैं कि वो कौन से High Salary Engineering Courses है जिनको एक साइंस का स्टूडेंट करके अपनी लाइफ सेट कर सकता है। 10 नंबर पर है न्यूक्लियर इंजीनियर। दोस्तों, जिस भी पर्सन को साइंस एंड टेक्नोलॉजी में काफी इंटरेस्ट रहेगा वो पर्सन के लिए nuclear engineering best career option साबित हो सकता है। दोस्तों, इंडियन गवर्नमेंट के अनुसार आने वाले फ्यूचर में न्यूक्लियर engineering की डिमांड काफी ज्यादा बढ़ने वाली है। दोस्तों, आज के समय में हम न्यूक्लियर एनर्जी का कई सारी जगह पर यूज कर रहे हैं, जैसे कि दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए, न्यूक्लियर वेपन्स बनाने के लिए, स्पेस एक्सप्लोरेशन में न्यूक्लियर एनर्जी का काफी बड़ा महत्व होता है। न्यूक्लियर मेडिसिन बनाने के लिए दोस्तों न्यूक्लियर एनर्जी का यूज किया जाता है। साथ ही साथ दोस्तों जो भी फूड ट्रीटमेंट्स अवेलेबल है उनमें भी दोस्तों न्यूक्लियर एनर्जी का सबसे ज्यादा उपयोग किया जा रहा है। न्यूक्लियर इंजीनियर वो पर्सन होता है जो रेडिएशन एंड न्यूक्लियर एनर्जी की मदद से कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट बनाए जो लोगों की मदद कर सके। तो दोस्तों इसको रिसर्च करने का काम और इस चीज को डेवलप करने का काम एक न्यूक्लियर इंजीनियर का होता है। दोस्तों अगर आपको फ्यूचर में कुछ अलग बनना है तो दोस्तों आप न्यूक्लियर इंजीनियर बन सकते हो। न्यूक्लियर इंजीनियर बनने के लिए आपको ट्वेल्थ पास आउट होना है साइंस की स्ट्रीम के साथ और आपके सिलेबस के अंदर physics, chemistry, math subject include होने चाहिए। अगर है तो दोस्तों आप जे डबल ई की एग्जाम देकर न्यूक्लियर engineering का कॉलेज ज्वाइन कर सकते हो। न्यूक्लियर इंजीनियर बनने के बाद दोस्तों आप न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के अंदर काम कर सकते हो, एजुकेशन सेक्टर के अंदर काम कर सकते हो, आप गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस के लिए काम कर सकते हो, साथ ही साथ दोस्तों आप प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस के लिए भी काम कर सकते हो। न्यूक्लियर इंजीनियर की सैलरी उसके पोस्ट पर डिपेंड करती है। As a fresher nuclear engineer को 20 से पच्चीस हजार रुपए की सैलरी दी जाती है। जैसे ही उस पर्सन के पास 2 साल का एक्सपीरियंस आएगा तो एक न्यूक्लियर इंजीनियर को 60,000 से लेके 80,000 रुपीज तक की सैलरी पर मंथ दी जाती है। और दोस्तों जैसे ही आपके पास 5 इयर्स का एक्सपीरियंस आएगा और दोस्तों आप किसी बड़े पोस्ट पर काम कर रहे होगे तो आपको यहाँ पर 4 लाख से 5 लाख रुपए तक की सैलरी भी हर महीना दी जाती है। अगर दोस्तों आपको न्यूक्लियर इंजीनियर के बारे में और डिटेल में जानना है तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करो। अगर दोस्तों कमेंट की तादाद ज्यादा होगी तो मैं इस टॉपिक पर एक सेपरेट वीडियो जरूर बनाऊंगा और उसके अंदर सब प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा।
नाइन्थ नंबर पर है बायोटेक्नोलॉजी इंजीनियर। दोस्तों, बायोटेक्नोलॉजी बायोलॉजी और टेक्नोलॉजी का एक मिश्रण है। अगर दोस्तों कोई स्टूडेंट है जिसने ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स के साथ साथ बायोलॉजी का सब्जेक्ट भी लिया है, या फिर दोस्तों कोई भी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी वाला स्टूडेंट ये engineering का कोर्स कर सकता है। जिस पर्सन को मैथमेटिक्स के साथ साथ बायोलॉजी में भी इंटरेस्ट है वो पर्सन दोस्तों बायोटेक्नोलॉजी इंजीनियर बन सकता है। दोस्तों बायोटेक्नोलॉजी इंजीनियर वैक्सीन्स को क्रिएट करता है, वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट करता है, मेडिसिन्स क्रिएट करता है, एनिमल्स के लिए दवाइयां बनाना, एग्रीकल्चर के अंदर सुधार लाना, पोल्यूशन कंट्रोल करना, डिजीज रिसर्च करना, इस प्रकार के टेक्नोलॉजीज को विकसित करने का काम एक बायोटेक्नोलॉजी इंजीनियर का होता है। अगर दोस्तों आपको अपने लाइफ में कुछ अलग काम करना है तो दोस्तों आप बायोटेक्नोलॉजी इंजीनियर बन सकते हो। यहाँ पर एज अ फ्रेशर आपको पच्चीस हजार से तीस हजार रुपए की सैलरी मिलेगी, जिससे आपके पास टू इयर्स का एक्सपीरियंस आएगा। तो दोस्तों एक बायोटेक्नोलॉजी इंजीनियर को फोर्टी फाइव थाउजेंड से लेके सिक्सटी थाउजेंड रुपीज तक की सैलरी दी जाती है। और जैसे उसके पास फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस आएगा तो दोस्तों उस पर्सन को एक लाख से डेढ़ लाख रुपए तक की सैलरी भी हर महीना दी जाती है। एक बायोटेक्नोलॉजी इंजीनियर रिसर्च लेबोरेटरीज के अंदर, health care centres, pharmacist companies के अंदर, फूड मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज के अंदर और कृषि क्षेत्र के अंदर काम कर सकता है। आठवें नंबर पर है मरीन इंजीनियर। दोस्तों मरीन इंजीनियर का काम काफी इंटरेस्टिंग होता है और दोस्तों यहाँ पर आपको अच्छी सैलरी के साथ साथ एक प्रोफेशनल लाइफ जीने के लिए भी मिल जाती है। मरीन इंजीनियर का काम थोड़ा डिफिकल्ट होता है, लेकिन यहाँ पर आपको एक अच्छी सैलरी दी जाती है। मरीन इंजीनियर का काम तोप या फिर जहाज की मरम्मत करना और उसकी देखरेख करना होता है। आज के आधुनिक जहाज न्यू टेक्नोलॉजी पर काम करते हैं। इसके लिए समुद्री इंजीनियर को इस न्यू टेक्नोलॉजी को समझना होता है और इसके साथ साथ उस इंजीनियर को इन उपकरणों को चलाना और मरम्मत करना भी आना चाहिए। मरीन engineering के कोर्स के अंदर आपको जहाजों की मरम्मत करना और दोस्तों जो भी न्यू टेक्नोलॉजी इनबिल्ड है इस आधुनिक जहाजों के अंदर, वो सभी टेक्नोलॉजी आपको इस कोर्स के अंदर सिखाई जाती है। समुद्री इंजीनियर का काम मालवाहक जहाज, तेल के जहाज या फिर गैस के जहाजों पर सबसे ज्यादा होता है। As a fresher marine engineer को तीस हजार से चालीस हजार रुपए तक की सैलरी पर मंथ दी जाती है। जिसे उस पर्सन के पास टू इयर्स का एक्सपीरियंस आएगा उसको सत्तर हजार से अस्सी हजार रुपए की सैलरी दी जाती है। अगर दोस्तों आपकी पोस्ट भी अच्छी है और आपको फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस है तो यहाँ पर दोस्तों आपको चार लाख से लेके पांच लाख रुपए तक का पैकेज भी हर महीना दिया जाता है। और दोस्तों ये सैलरी जहाज के आकार पर डिपेंड करती है कि आप कितने बड़े जहाज को हैंडल कर रहे हो।
अगर दोस्तों आपको मरीन engineering के बारे में और जानकारी चाहिए तो दोस्तों आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करना मत भूलिए। सातवें नंबर पर है केमिकल engineering. दोस्तों केमिकल engineering में आप अपना करियर काफी अच्छे तरीके से ग्रो कर सकते हो, क्योंकि इस सेक्टर में जॉब की कमी नहीं है। केमिकल engineering के कोर्स के बाद आपको manufacturing, chemical processing, printing, milk and food industries, fertiliser, pesticides, drugs manufacturing, petroleum refining plants, petrochemical plants और इसके साथ साथ गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों सेक्टर के अंदर करियर करने का ऑप्शन मिल जाता है। केमिकल इंजीनियर को प्रयोगशाला जैसे कि सरकारी प्रयोगशाला, उद्योग शोध संघ मतलब research association industry, private consulting sector और रिसर्च यूनिवर्सिटी जैसे क्षेत्रों में काम करने का मौका मिल जाता है। केमिकल इंजीनियर का काम डिजाइनिंग और मेंटेनेंस तक ही सीमित नहीं होता, बल्कि कई परिस्थितियों में उन्हें ही कटिंग और प्रोडक्शन जैसे कार्य करने पड़ते हैं। एक तरह से ऐसा देखा जाए तो ये क्षेत्र हमारे हुनर की तलाश में रहता है। अगर दोस्तों आपने केमिकल engineering का कोर्स कंप्लीट किया तो दोस्तों आपको स्टार्टिंग में एज अ फ्रेशर बीस हजार से पच्चीस हजार रुपए की सैलरी मिलेगी। जैसे ही दोस्तों आपके पास टू इयर्स का एक्सपीरियंस आएगा, यहाँ पर दोस्तों आपको चालीस हजार से साठ हजार रुपए तक की सैलरी मिल जाती है। और दोस्तों अगर आपने बीटेक के बाद मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब हासिल की तो यहाँ पर दोस्तों आपको हर महीने के एक लाख से डेढ़ लाख रुपए तक की salary as a chemical engineer मिल जाएगी। सिक्स है दोस्तों इलेक्ट्रिकल engineering. दोस्तों इलेक्ट्रिकल engineering करने के बाद आपके सामने बहुत सारे करियर ऑप्शंस आ जाते हैं, क्योंकि आजकल हर एक जगह पर इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल किया जाता है। शायद ही कोई ऐसी जगह होगी जहां पर विदाउट इलेक्ट्रिसिटी काम होता होगा। तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए बहुत सारी jobs अवेलेबल है जहां पर आप अपनी मनपसंद जगह पर कार्य कर सकते हो। जैसे कि आप इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड में अपना करियर कर सकते हो, पावर जनरेशन के फील्ड में अपना करियर कर सकते हो, ऑयल एंड गैस इंडस्ट्रीज में। साथ ही साथ दोस्तों आप मरीन इंजीनियर के साथ भी काम कर सकते हो। और दोस्तों मरीन इंजीनियर की सैलरी के अनुसार अगर आप वहां पर काम करोगे तो आपको डेढ़ लाख रुपए तक की सैलरी जरूर मिलेगी। इसके साथ साथ कंस्ट्रक्शन लाइन में, टेलीकॉम्स में, रेलवे में, एरोस्पेस में, ऑटोमेटिव इंडस्ट्रीज में और साथ ही साथ मरीन जैसे इंडस्ट्री में दोस्तों आप अपना करियर सेट कर सकते हो। अगर दोस्तों आप एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर बन जाते हो और छोटे मोटे काम करते हो तो आपको एज अ फ्रेशर को ज्यादा से ज्यादा थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज तक की सैलरी मिलेगी। लेकिन दोस्तों अगर आप किसी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी में या फिर एयरपोर्ट या फिर किसी बड़े जगह पर काम पर लगते हो तो वहां पर दोस्तों आपको मंथली सैलरी लाख रुपए के ऊपर भी दी जाती है। विदेशों में इलेक्ट्रिकल इंजीनियर की काफी ज्यादा डिमांड है। अगर दोस्तों आपने एक अच्छी यूनिवर्सिटी से इलेक्ट्रिकल engineering का कोर्स कंप्लीट किया और दोस्तों आप जैसे Dubai, Canada, Kuwait, Singapore and Australia जैसे जगह पर जॉब करने के लिए जाते हो तो वहां पर आपको मंथली डेढ़ लाख रुपए तक का पैकेज दिया जाता है। मतलब सालाना आपको पंद्रह लाख से बीस लाख रुपए तक की इनकम आसानी से हो जाती है। लेकिन आपको बड़े पोस्ट पर काम करना होगा। अगर आप छोटे पोस्ट पर काम करोगे तो दोस्तों आपको यहाँ पर थर्टी फाइव से फोर्टी थाउजेंड रुपीज तक की सैलरी मिलेगी। पांचवें नंबर पर है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन engineering. दोस्तों हमारे आज के जीवन में इलेक्ट्रॉनिक के सभी उपकरण जैसे कि टेलीविजन, रेडियो, कंप्यूटर, मोबाइल इत्यादि सारे के सारे इलेक्ट्रॉनिक और कम्युनिकेशन इंजीनियर के द्वारा बनाए जाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक और कम्युनिकेशन इंजीनियर की फील्ड काफी ज्यादा बड़ी है। इस फील्ड में अंदर तक बहुत ही बड़े-बड़े उपकरण तक बनाए जाते हैं, जैसे कि एक इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर सैटेलाइट के उपकरणों को डिजाइन करता है और उसे बनाता है, जिससे हमारी टीवी, टेलीफोन और इंटरनेट सर्विसेज चलती है। इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन engineering का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आपके सामने जॉब के कई प्रकार के ऑप्शंस निकल के आएंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक्सपीरियंस काफी ज्यादा मैटर करता है। As a fresher electronic communication engineer को पच्चीस हजार से तीस हजार रुपए की सैलरी मिलती है। अगर दोस्तों आपने इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन engineering में मास्टर डिग्री हासिल की है तो दोस्तों आपको एज अ फ्रेशर तीस से पैंतीस हजार रुपए तक की सैलरी भी दी जाती है। आफ्टर टू इयर्स आपको यहाँ पर पचास हजार रुपए तक की सैलरी मिलती है। और दोस्तों अगर आपकी पोस्ट काफी बड़ी है और आपके पास फाइव इयर्स तक का एक्सपीरियंस है तो यहाँ पर आपको एक लाख रुपए तक की सैलरी भी हर महीना दी जाती है। America, Dubai, Canada, Kuwait, Singapore, Australia etcetera जगह पर आपको डेढ़ लाख से दो लाख रुपए तक की सैलरी हर महीना दी जाती है। फोर्थ नंबर पर है कंप्यूटर साइंस engineering. दोस्तों कंप्यूटर साइंस engineering आज के दिनों में भारत में काफी लोकप्रिय कोर्स है। जो भी स्टूडेंट्स engineering में करियर करना चाहते हैं वो mostly BSc computer science select करते हैं, क्योंकि दोस्तों अभी का जो समय है इस समय में लोग अपना बिजनेस को ऑनलाइन शिफ्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से उनको अपने कंपनी के लिए एप्लीकेशन या फिर सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ जाती है। कंप्यूटर साइंस इंजीनियर करने वाले स्टूडेंट्स को हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के संबंधित पूरी तरह की नॉलेज दी जाती है। इस कोर्स में अगर स्टूडेंट सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की पढ़ाई करता है वो फ्यूचर में आईटी इंडस्ट्रीज में काम कर कर आईटी कंपनीज के लिए उनका एक प्रोफेशनल एप्लीकेशन बनाकर दे सकता है।
और वही जो दूसरा पर्सन होता है वो कंप्यूटर हार्डवेयर में अगर रुचि दिखाता है तो वो जो स्टूडेंट होता है वो फ्यूचर में कंप्यूटर एंड लैपटॉप्स के हार्डवेयर पार्ट्स को रिपेयर करता है या फिर उनको नई तरीके से डिजाइन करता है। सॉफ्टवेयर इंजीनियर और हार्डवेयर इंजीनियर दोनों की मांग तेजी से बढ़ती जा रही है। ऐसे में दोस्तों कंप्यूटर साइंस engineering में अगर आप करियर करते हो तो दोस्तों ये जो करियर ऑप्शन है वो आपको एक अच्छी खासी सैलरी दे सकता है। As a fresher computer science engineer किसी आईटी कंपनी में जॉब भी कर सकता है या फिर वो अपना खुद का साइड बिजनेस भी ओपन कर सकता है। सॉफ्टवेयर डेवलपर को आईटी कंपनीज में एज अ फ्रेशर बीस हजार से पच्चीस हजार रुपए तक की सैलरी मिलती है। जैसे उसके पास टू इयर्स का एक्सपीरियंस आ जाता है तो उस पर्सन को चालीस हजार से पचास हजार रुपए की सैलरी दी जाती है। और जैसे उसके पास फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस आ जाता है तो दोस्तों कई सारे आईटी कंपनीज है जो उनको डेढ़ लाख रुपए तक का पैकेज देने के लिए भी रेडी हो जाती है। और वही दोस्तों एक हार्डवेयर इंजीनियर को भी सेम सैलरी मिलती है, लेकिन दोस्तों हार्डवेयर इंजीनियर अपना खुद का शॉप ओपन करके लाख रुपए से भी ज्यादा कमाई कर सकता है। थर्ड नंबर पर है सिविल engineering. दोस्तों सिविल engineering का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आप एक सिविल इंजीनियर बन जाते हो। सिविल engineering में आपको बिल्डिंग, घर, सड़क, बांध, नहर, एयरपोर्ट इनको बनाना होता है और इनको मेंटेन करने वाले प्रोजेक्ट पर भी आपको काम करना होता है। यानी कि अगर कोई बिल्डिंग बन रही है तो उस बिल्डिंग के लिए एक डिजाइन बनाया जाता है, तो उस डिजाइन के आधार पर जो भी मटेरियल होगा जैसे कि ईंट, सीमेंट, रेती, सरिया एटसेट्रा सभी आपको मंगाना पड़ता है और इस प्रोजेक्ट को पूरा करने का काम एक सिविल इंजीनियर का होता है। जिस तरीके से घर निर्माण किया जाता है उसी तरीके से डैम, नहर, stadium, shopping mall, road, pipeline इत्यादि का काम किया जाता है। तो ये सभी काम दोस्तों एक सिविल इंजीनियर का होता है। सिविल इंजीनियर बनने के बाद आपको एज अ फ्रेशर बीस हजार से पच्चीस हजार रुपए की सैलरी मिलती है। जैसे ही आपके पास टू इयर्स का एक्सपीरियंस आ जाएगा तो दोस्तों आप थर्टी फाइव थाउजेंड से लेके फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज तक की सैलरी ले सकते हो। और अगर आपके पास फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस है और आपने किसी अच्छे प्रोजेक्ट पर काम किया है तो दोस्तों आपके एक्सपीरियंस को देखते हुए कंपनीज आपको अस्सी हजार से नब्बे हजार रुपए तक का भी पैकेज दे सकते हैं। दुबई जैसे जगह पर एक सिविल इंजीनियर को डेढ़ लाख से दो लाख रुपए पर मंथ का पैकेज भी दिया जाता है। सेकेंड नंबर पर है एरोस्पेस engineering. दोस्तों अगर आपको अपने लाइफ में बहुत ज्यादा पैसे कमाना है और एक प्रोफेशनल जॉब करनी है तो दोस्तों आप एरोस्पेस engineering में अपना करियर कर सकते हो। एरोस्पेस engineering में दो प्रमुख शाखाएं हैं, एरोनॉटिक engineering और एस्ट्रोनॉटिकल engineering. एरोस्पेस engineering में आपको विमान, हेलीकॉप्टर, अंतरिक्ष यान, रॉकेट्स इनको बनाना होता है और इनको रिपेयर करना होता है।
एरोस्पेस इंजीनियर को फ्लाइट इंजीनियर भी कहा जाता है। आज के समय में अच्छे एरोस्पेस इंजीनियर की काफी ज्यादा डिमांड है। इस सेक्टर में करियर बनाने का एक काफी अच्छा स्कोप है। एरोस्पेस engineering में airlines, air force, government research, corporate research, helicopter companies, aircraft, रक्षा मंत्रालय, मिसाइल एजेंसीज, विमान कंपनियां, अंतरिक्ष यान बनाने वाली कंपनीज, इन सारे जगह पर आप अपना करियर सेट कर सकते हो। एरोस्पेस इंजीनियर का मेन काम होता है उनको स्पेसक्राफ्ट, एयरक्राफ्ट, उपग्रह, मिसाइल्स को डिजाइन करना होता है। इसी के साथ साथ सभी प्रकार के विमानों को कंट्रोल करना भी उनको आता है। अच्छी से अच्छी कंपनी में एरोस्पेस इंजीनियर को एज अ फ्रेशर 35,000 से लेके 60,000 रुपीज तक की सैलरी मिलती है। जैसे ही उसके पास 2 इयर्स का एक्सपीरियंस आता है तो दोस्तों एक एरोस्पेस इंजीनियर को 1.5 लाख से 2 लाख रुपए तक की सैलरी मिलती है। अगर दोस्तों आपने नासा एंड इसरो जैसे कंपनी में अपनी जॉब हासिल की तो दोस्तों आपको पर मंथ 5 लाख रुपीस तक का पैकेज भी यहाँ पर मिल जाएगा। अगर आप चाहते हो कि मैं इस टॉपिक पर एक अलग से वीडियो बनाऊं तो प्लीज दोस्तों आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करो। अगर कमेंट की तादाद ज्यादा होगी तो जरूर दोस्तों मैं इस टॉपिक पर अलग वीडियो बनाऊंगा। दोस्तों engineering के इस लिस्ट में टॉप नंबर 1 पर है ऑटोमेशन एंड रोबोटिक्स engineering. दोस्तों बहुत ही कम स्टूडेंट्स होते हैं जो इन सारी फील्ड्स में अपना करियर करने का सोचते हैं। मोस्टली सभी लोग mechanical engineering and civil engineering में जाते हैं, जिसके वजह से वहां पर कंपटीशन ज्यादा होता है। फिर बाद में उस स्टूडेंट का जो भाव होता है वो रद्दी के हिसाब से होता है। इसलिए दोस्तों अगर आप इंजीनियर बनना चाहते हो तो दोस्तों कुछ अलग करने का सोचो जहां पर कंपटीशन कम हो और आपकी कुछ एक रिस्पेक्ट रहे। तो दोस्तों इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए मैंने ऑटोमेशन एंड रोबोटिक्स engineering को मेरे इस लिस्ट में टॉप पर रखा है। दोस्तों दुनिया काफी हाईटेक होती जा रही है, जिसकी वजह से करियर ऑप्शंस भी हाईटेक होते जा रहे हैं। पहले engineering में बहुत ही कम ऑप्शंस थे, लेकिन दोस्तों आज engineering में हर प्रकार की engineering शामिल है। और दोस्तों बढ़ती टेक्नोलॉजी के अनुसार ऑटोमेशन एंड रोबोटिक्स engineering में काफी अच्छा करियर बनाया जा सकता है। अगर दोस्तों आपको रोबोटिक्स का कोर्स कर लेना है तो उसके लिए आपको 12th पास आउट होना है साइंस की स्ट्रीम से, और आपके 12th स्टडी में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स सब्जेक्ट्स होना चाहिए। और उसके बाद अगर आपने electronics engineering, computer science, mechanical engineering में बीटेक या फिर बीई की डिग्री हासिल की है तो दोस्तों आप फ्यूचर में ऑटोमेशन एंड रोबोटिक्स engineering में मास्टर डिग्री हासिल कर सकते हो, जिसके बाद आप इस फील्ड में अपना करियर कर सकते हो। दोस्तों आज के जमाने में रोबोट्स का इस्तेमाल मिलिट्री के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, मेडिकल्स के लिए, इंडस्ट्रियल लेवल पर काफी ज्यादा प्रकार में किया जा रहा है। तो ऐसे में दोस्तों रोबोटिक्स में काफी ज्यादा स्कोप दिखाई देता है। रोबोटिक्स इंजीनियर का काम रोबोट्स को डिजाइन करना होता है और उस रोबोट को हैंडल करने के लिए सॉफ्टवेयर बनाने का काम भी रोबोटिक्स इंजीनियर का ही होता है। अच्छे से अच्छे कंपनी में as a fresher robotics engineer को पच्चीस हजार से थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज तक की सैलरी दी जाती है। जैसे ही आपके पास टू इयर्स का एक्सपीरियंस आता है तो दोस्तों आपको सेवेंटी थाउजेंड से लेके एटी थाउजेंड रुपीज तक की सैलरी दी जाती है। और अगर आपके पास फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस है और आपने किसी बड़े प्रोजेक्ट पर काम किया है तो दोस्तों बड़ी से बड़ी कंपनी में आपको तीन लाख से फाइव लाख रुपए तक का पैकेज भी हर महीना दिया जाता है। अगर दोस्तों आपने अपना प्रोजेक्ट कंप्लीट कर लिया तो उसके बाद आपको यहाँ पर बोनस के तौर पर काफी अच्छी रकम दी जाती है जो करोड़ों रुपीस में होती है। मेरे आने वाले वीडियोस में रोबोटिक्स engineering के लिए मैं सेपरेट वीडियो जरूर बनाऊंगा। अभी तक के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा। इस वीडियो को शेयर करके लोगों की मदद करो। आपका प्यार देने के लिए।